नमश्यार दोस्तों आप शिवी का बहुत बहुत श्वागते दोस्तों आप शिवी को बता दे कि याने वाले तीन दिनों के अंदर तुमारे नाम के चर्चा घर घर होगी जियां दोस्तों आप शिवी को बता दें कि ये आशो में आप शिवी को घर घर जाकर मिठाई बांटनी पड़ेगी क्योंकि दोस्तों अगले तीन दिनों के अंदर आप शिवी के जमकाल में कुछ ऐसी बड़ी खुश कपरी आ रही है जिनी शुन कर जिने जानकर आप शिवी के खोस उड़ जाएंगे और घर परिवार में आपके खुशियों का कोई ठिकाना नहीं देगा जों दोस्तों हम आप शिवी को बता दें कि ग़रहों की स्तिते में हमेशा प्रिवर्दन होते रहते हैं जब गरहों की अशुब प्रस्तिती का निर्मान होता है तो व्यक्ति को शंकट शमयशाओं शे जुजना पड़ता है और कई परकार की मुश्यपते एक शात आ जाती है लेकिन दोस्तों वही इसकी विर्पीत अगर शमयशाएं के शात उन्हें शुब भल मिले तो यह शमयना ह कि गरहों की तती बहुती शुब बना है पर दोस्तों कुछ ऐसे ही शुब प्रस्तिक निर्मान या शमय आप शिबी की राशी वालों के उपर होने वाले हैं जिनके कारण दोस्तों अगले तीन दिनों के अंदर आप कुछ ऐसी बड़ी खुशकबरी प्राप्न होने वाली ह कुछ यसे बड़ी कम्यावी आप शिबी को मिलने वारी है जिनके कारण घर-घर आपके नाम की चचा होगी जिया दोसों हम आप शिबी को बता दें कि अगले तीने दिनों का शमय आप शिबी के लिए बहुत भागी शाली शमय है यह शमय को आप कभी शात जन्मों तक भुला नहीं पाएंगे एसी कुछ कबरी आप शिबी को मिलने वारी है जिया दोसों परन्त दोसों हम आप शिबी को बता दें कि यह में कुछ बातों का आपको दिहान रखना होगा कुछ गलती आपको भूल कर भी नहीं करने होगी जिया दोसों चाहे कुछ भी हो जाए दोसों अगर आप यह गलती करेंगे तो दोसों अपने किश्मत में कुलाडी आप खुद ही मार लेंगे यानि कि दोसों घर आए आप अपने महमान को ही बगारे इश्वरकार की इस्तती होने वाली है जिया दोसों आने वाले तीन दिनों के अंदर आप शिवी के जुनकाल में कुछ ऐसे गरहों के परिस्तती बनने वाली है कुछ ऐसे गरहों में शुब्यों का निरमान होनेवाले हैं कुछ ऐसे महद्पून पलाप शुबी के जिवनकाल में आनेवाले हैं दोस्थों यकीन मानिए ये आपके इश्वर के हित दिया हुआ वर्दान है जिन दोसों अगर आप इस वर्दान का लाब उठाएंगे अगर आप इन में ध्यान देंगे अगर आप इस वीडियो को आप अंते तक ध्यान शेश मज़ लेंगे तो दोसों हम यकीन के शाथ कहते हैं कि आप शबी के जुनकाल में जो भी परिशानियां चल रही है जो भी शत्रू आप शबी को परिशान कर रहा है जो भी पेशों की दिकतें आ रही है जो भी शमेशाएं आप शबी के जुनकाल में लगतार चल रही है दोसों उन्हें शबीशे आपको मुक्ती मिल जाएगी ये 100% दावा है जियां दोसों अगर आपको यकीन ना हो तो दोसों आज के इस वीडियो को आप अंत तक ध्यान से देख कर देखिएगा दोसों हम यहाद आवा करते हैं कि जो भी जा तक आज के इस वीडियो को अंत तक ध्यान से देख लेगा दोसों उनके जुनकाल में किसी भी चीज़ की कमी नहीं रहने वाली है अगले दो दिनों के अंदर जी हाँ दोसों अगले दो दिनों के अंदर आपको कौन सी चीज़ की बुस्तों भूल नहीं करना है कौन शी गलती नहीं करना है और दोस्तों कौनशे इसे कार है जिनिमें आपको कारी करने है साथ साथ दोस्तों जो गरहों की स्तिती बनने वाली है इनिमें आपको कौन-कौनशे बड़ी खुशकबरी मिलने वाली है कौन-कौनशे लाप के मुखे आप शबी को प्रापत होने वाले है दोस्टों सभी के बारे में हम आपको एक एकर के बारे कीशे बताने वाले हैं दोस्टों हर एक बात समझाने वाले हैं कि याश में आपको कौन-कौन सी चीज़ों में लाब होंगे जी है दोस्टों तो दोस्टों वीडियो को बिल्कुल ही ध्यान से देखिएगा तो यह दोस्तों वीडियो को परारण करते हैं शरुपर्दम दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले भगवान भोलेनात के शच्चे पिरिभक्त दोस्तों चैनल पर नए हैं तो दोस्तों चैनल को शब्स्क्राइब कर लें और विडियो को एक प्याराश्र लाइक करके कमेंट बुक्ष में शच्चे मन से जै भुरेनात लेग दे बगवान भुरेनात का शिरुबाद आप शिवी के उपर परापत होंगे जियां दोस्तों तो आई दोस्तों बात करते ही दोस्तों हम आप शिवी को बता दें कि पिछले शमे से यह जो महीने की शुरुवात हुई है दोस्तों इनमें आपने बहुत कोई शोचे थे कि हमारा शमे बहुत ही अच्छा होगा हमारे गरहों के स्तथी बदलेगी उनमें हमको लाब मिलेगा लेकिन दोस्तों आपने जो भी चीज सोची थी दोस्तों आपको उतना लाब गरहों का नहीं मिल पाया है दोस्तों आपने इस शाल में भी जो चीज सोचा था दोस्तों वो भी आपको नहीं मिल पाया है लेकिन दोस्तों हम आप शिवी को यह बात बताए है कि वक्त पेले और भागी से ज़्यादा किशी को कुछ नहीं मिलता है और दोस्तों जो व्यक्ति वक्त के शाथ मिलने वाले भागी के शाथ मिलने वाली चीज़ों को ठुकरा देता है उनमें ही गलती कर देता है तो दोस्तों उस इंसान का किश्मत ही खराब होता है जियांदोसों वह इंवा इश्म वह इंसान ही बदनशीब होता है और दोस्तों आने वाले तीन दिनों के अंदर आप शिवी की जुनकाल में कुछ यसे ही प्रस्तिती का निर्मान होने जा रहा है जहांपर आप एक भी गलति खरेंगी तो दोस्तों आप अपने किश्मत को आकशिवी की राष्वी बनने वाली हैं तो इनों का परभप आकशिवी की राष्वी परष्वी परश्मी परवल होने वाले हैं जिन के कारण दोस्टों अगले दो दूनों को या फिर तीन दिनों के अंदर आपको इन शबी बातों का ध्यान रखना बोहत ही ज़्यादा जरूरी है जियां दोस्टों तो दोस्टों आज के इस वीडियो को आप बिल्कुल ध्यान शिदिखिएगा दोस्टों अगर आप सारी बात बताने वाले कि दुश्मन शे भी आपको यश्मी केसे बचना है उन्हें केशे पराजित करना है केशे आप अपने कारियों में शबलताओं को प्राप कर सकते हैं तो दोस्टों सरपर्थम आप शिवी को बता दें कि यह जो श्रमय है यह जो गरहों का निर्मान है दोस्टों ये आपके लिए बगवान शिन्देब का और बगवान भोलेनात का दियावा वर्दान है और दोस्टों यश्मी गुरू शुकरिशनी की जो इस्तिति आपके जुनकाल में प्रभावशील है दोस्टों इन से दोस्टों आपके लाबके बहुत शारे शिर राश् भगवान भोलेनाथ के श्रवाद से आपशिवी की कुंडली में इसा गरों का निर्मान पहले नहीं हुआ था लकिन दोस्नों अब वो हो सचुका है दोस्वन श्तुशती नाम का योग का निर्मान एक बार पहले हुआ था और दोस्वन ये दूश्री बार है शादिशा दोस्वों आप शिवी के जुनकाल में जो ये गरहों की इस्तिती है दोस्वों गुरू शुकरशनी की जो इस्तिती है इनमें दोस्वों सबसे पहले आपकी आर्थी इस्तिती की जो भी व्यस्ता खरावती दोस्वों वह शुधरने वाली है दोस्तों अगले तीन दिनों के अंदर आप शिवी के जुनकाल में पेशों की शमयशाएं दूर होने वाली है ये बात दोस्तों आपके लिए बिल्कुली हश्य की बात होगी कि दोस्तों बहुत शमयश्य आप इंतजार कर रहे हैं और दोस्तों आपको इंतजार का फल भी नहीं मिला था लेकिन दोस्तों हम आप शिवी को बता दी कि भले ही आपके जिवनकाल में विलंब हुआ है लेकिन दोस्तों आप यह बाद भी जानते हैं कि भगवान के गर देर है लेकिन दोस्तों अंधेर नहीं है बश आप अपने ज जिवनकाल में आपको नए नए रास्ते मिलने वाले हैं। जिवनकाल में हमेशा चत्रु परबल रहते हैं। जिवनकाल में दुश्मन बनते जाते हैं। जिवनकाल में कुछ खुशकबरियों को पाते हैं। जिवनकाल में बहुत जाते हैं। जिवनकाल में बहुत जाते हैं। जिवनकाल में बहुत जिवनकाल में बहुत जाते हैं। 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 सबस्ते हैं आपको और भीन गलत नहीं करना और यहीं दोथ कुछंपीं को बूंदे aus करें करते हैं प्रूंद शे waste acquborоля के लुटान करते हैं नियूकरी को कोई नहीं उसनाय बनाते हैं जाहे दोष्वबके कोर कवें प्लान कर रहे हैं매 तो दोस्तों इश्य बकारियों की सुचना आपके शिबी करेबी किसी भी अपने वक्ति को मत देजेगा। दोस्वों यही शब बातें आप शिवी के जुनकाल में लपरवाही रखने के कारण दोस्वों आप शिवी के जुनकाल में कई शारे दोस्वों बिगन बदाएं आ रही हैं और दोस्वों आपके जुनकाल में पिछले शुमेर्शी भी गटनाय हुई है कि आपका कईश या राइशा कार हुआ है जो दोस्वों आप शोच रहे थे कि या कार अब हमारा आज कल पर्शों गाफिर दर दिन के अंदर ही शंपन होने वाले हैं बहुत ही आप मेहनत कर रहे ह बहुत ही लगनगी शातकार कर रहे हैं दोस्वों फिर आप उन शुमी बातों को किशी के साथ साजा करते हैं जिन के वज़श्ची आपका काम शुरू होने से पहले ही खत्म हो जाता है शुरू होने से पहले ही बाधाई उनमें उत्पन होना शुरू हो जाता है और दोस्व वे बड़ी ओर गल्बी गल्ति ना करें जैसे दोस्तों आप शिविकी राशी के जो जाटके होते हैं शब्हाव शी दोस्तों आप उनको मुझझ पर ना नहीं कह पाते हीं जियार दोस्तों आप मन में शुच लेते हैं कि हम इन्हें ना करेतेंगी लेकिन दोस्तों जब वशली शाम ने आकर आगे हाथ फैलाता है आप शेक एक rocks घातकर हैं लगन दोस्तों भगवान श्रीकिश ने यह भी काहा है कि लोगों की मदद करो यह अच्छी बात है लेकिन खुद को तकलिप दे कर केशी को मदद करना यह गलत बात है जी यह दोस्तों जेब तक आप खुद को ही शमाल कर नहीं रखेंगे तो दोस्वों आप दोस्वों को केशी मदद कर शकते हैं यानि कि दोस्वों शब्से पहले आपको अपने आर्थी की स्थी को बहतर करना है तब ही दोस्वों केशी की मदद करना है और दोस्तों शादेशाद आपको व्यक्ति की भी पहचान करना बहुत ही आवश्यक है दोस्तों अगले तीन दूनों के अंदर जो भी शत्रू आपके उपर हावी होने वाले हैं दोस्तों उन शबी का पहचान आपको करना ही होगा दोस्तों ध्यान रखिएगा कि जो व्यक्ति आपके करीबी के हैं वो दोस्तों यश्में आपके उपर घात करने वाले हैं जो वक्ति आपकी अपने ही वक्ति है जो आपके आगे मीठे मीठे बोली बोलते हैं और दोस्वों आपके पीट पीछे बहुत शारे शड़ें तरचने के कारी करते हैं और दोसों इसने आपके उपर पिछले शमय में भी बहुत शारेश्य कारी किये हैं, जिनके वज़शे आप प्रिशान भी हुए हैं, जिनके वज़शे आप मुशिबत में भी गए हैं, लेकिन दोसों अब आपके जुनकाल में गरों की दिशा, गरों की चाल पलट चुकी है, अब दोस्वों आप शबी की जुनकाल में इश inflation बात पढ़ चुका है जिन के कारण दोस्वों अब आप शमल कर ही कदम उठाएं तो दोस्वों आपके लिए भैथर होगा ताकि आने वाले शमल में आने वाले जियोनकाल में आपको कोई भी मुख्शिबत का शामना नहीं करना पड़े जिया दोस्तों इसलिए यश में आप अपने शत्रू को पहचान करें और दोस्तों उन्चे दूरी बना कर रखें दोस्तों उन्चे आपको वरतालाब बात चित कुछ भी नहीं करना है उन्चे देस्ता आपको बिल्कुल भी तोड़ देना है शादिस्ता दोस्तों आप इन शिवी बातों का अगर ध्यान रखेंगे तो दोस्तों आप शिवी के जुनकाल में जो कुछ कबरी यश में बगवान भूलिनात देने वाले हैं गुरु शुकरशनी की जो प्रवावश लिस्ति बनने वाली है इनमें जो भी आपको लाब के मुखे मिलने वाले हैं दोस्तों वे शिवी आपके जियो नुकाल में रही ही जाएंगे जी हैं दोस्तों तो दोस्तों इन शिवी बातों का ध्यान रखेंगे दोस्तों आगे हम आपको बताता हैं कि अगले तीन दूनों के अंदर आप शुबी को जिनक्वाल में कौन कुछ कबरी मिलने वाली है उसके उपरां दोस्तों आपको बताएंगे कि शत्रू से बचने के लिए और यश्मे माता रानी के शिर्वात पाने के रिए भगवान भुलनाप के शिर्वात पाने के लिए आपको कौन से उपाएं को करना बेहतर होगा तो दोस्तों द्यांश दिखिएगा दोस्तों हम आप शुबी को बिदा दे कि आने वाले तीन दूनों के अंदर जो गरहों के इस्तिती है बहुत ही प्रभावशिल है आपके लिए शजोग्यात्मक एश्मे गरहों के इस्तिती रहने वाली है एश्मे गरहों आपके फूल शपोर्ट में रहने वाले हैं शादिसा आप पद को प्राप्त करेंगे जिनसे दोस्तों समाज में आपका मान समान भी बढ़ने वाले हैं दोस्तों घर का महौल काफी हद तक शुदर जाएगा जो भी चोटी मोटी दिखतें आप शिबी के जुनगाल में चल रही थी चाहे दोस्तों वादिकतें पेशों की लेकर हो चाहे दोस्तों वादिकतें आपकी आर्थिक समश्याओं शिजबी चोटी मोटी बातों को लेकर हो दोस्तों वेशारे यश में खत्म होने वाली हैं और बगवान भोलेनात के शाथ साथ धनकी देवी मत लक्षमी भी आपकी उपर प्रेशन होने वाली है। कि दोस्तों आने वाले तीन दुनों के अंदर धनकी दिवी मत लक्षमी आपके उपर प्रेशन हैं भोलेनात प्रेशन हैं तो दोस्तों घर में आपको शांती का माहल बना कर रखना है। तलास कर रहे थे यश में उनका सफर खत्म हो चकता है और आपको मन चाही नोकरी मिल सकती है। बशरते यश में आपको चलांकी लोगों से बचना होगा चतुर लोगों से बचना होगा। जोगी दोस्तों मुँपर अच्छे बनते हैं और पीट पेचे छूड़े भूखनी का कारे करते हैं दोस्तों यसी लोगों से आपको बचना होगा। जिया दोस्तों इसलिए दोस्तों आपको अपने जुनकाल में बच कुछ बातों के ध्यान रखना है। जैसे कि अगर आप कोई नए कार की शुरुवात कर रहे हैं अगर आप कहीं पर जा रहे हैं तो दोस्वों आप ध्यान रखिएगा कि कोई व्यक्ति आपके पीछा तो नहीं कर रहा है या फिर दोस्वों कोई एक्ति अशा नहीं है तो जो आपके कारियों पर नजर रख रहा है आप क्या कार कर रहे हैं उन शबी की जनकारी ले रहा है दोस्वों इन शबी बातों को आपको अपने जुनकाल में ध्यान रखना ही होगा कि दोस्वों शत्रू जो होता है दोस्वों आपको जड़ से लेकर उपर तक देखता है और दोस्वों वे आपकी उशारी जनकारियों को लेकर ही आपको तबा करता है तो दोस्वों इन बातों को एदान के शादिशाद दोसों हम आप शुग विदा दे कि अगले तीन दूनों के अंदर प्रेम शुमन्द के लिए शुमे बहुत ही अच्छा है प्रेम शुमन्द में जो भी नौकजो के जो भी शुमेशा हैं जो भी अर्चने आई थी आपके प्रेम शुमन्द में दोसों वे एश में दूर होने वाले हैं शारी साथ दोसों आपके प्रेम शुमन में भी घर की महल में भी सत्रू हाभी हो शकता है दोसों शत्रू आपको हमेशा अपने परिवार की शाथ लड़ाना चाहता है हजियां दोस्तों चाहिए वो आपके बीबी के इशाद आपको लड़ा दे आपके बच्चों के इशाद आपको लड़ा दे आपके खिलाब उन शबी को बढ़का शकता है आपके परिवार के खिलाब आपको बढ़का शकता है दोसों इसे ही सडेंतर आपके शत्रूर रजते हैं ताकि आप घर में ही लड़ मरकर दोसों कट जाएं और वोए अपने जो उनका सडेंतर है उनमें काम्याब होजाए तो दोसों यश्में आपको यह गलती नहीं करना है अपने प्रिवारवालों के शाथ सही धक्से रहना है दोसों चोटी मोटी जो भी बात होती है दोसों उन पर आपको जोड़ शिर नहीं बोलने के अवश्कता है जैन दोसों आप शबी शमयशाओं का हल बेट कर किजिएगा दोसों यश्में गरों के इस्तिक परबल है तो दोसों यश्में आपको लाव लेने की बहुत ही ज़रत है दोसों आप शिबी के जुनकाल में पिछले कई शमयशे शमयशाही समयशाही सर रही है दोसों आपने वो दीन भी देखा है जब आपने जो भी पेशे कमाए हैं उनमें शी एक भी पेशा आपके पास नहीं बचा है दोस्वों पेशा कमाते हैं लेकिन पेशा आपके पास नहीं रुपता है दोस्वों भी पेशा इधर शुदर चला ही जाता है दोस्तों ऐसे परस्ति का आपने शामना किया है जियां दोस्तों लेकिन हम आप शिबी को बता दें कि आपने बहुत यह अच्छे कर्म किये है आपने जो दोस्तों जो भी अच्छे कर्म किये है उन्हीं का यश्मी वदोलत है कि यश्मी इश्वर का शिरबात और गरहों की परवल एस्थिति आप शिवी की राशी में बना है दोस्तों यश्मी गुरूश शुकर और शनी की जो इस्थिति है बहुत ही परवावशील है क्यों दोस्तों आपकी राशी यश्मी करम परदान राशी है दोस्तों यह श्मय आप शिबी की जुनकाल में एक खुश कबरी आपको मिलने वाली है जियां दोस्तों आप शिबी को बिदा दें कि दोस्तों यह श्मय आप शिबी की जुनकाल में आपको कोई फॉन कॉल से इसी सुज़ना मिल सकती है जिन से दोस्तों आप शिवी का जीवन बदल जाए या फिर दोस्तों कोई नए कार की आप तलाश कर रहे थे जो दोस्तों आपके लिए बहुत ही महत्पून कारी था जो के दोस्तों बहुत ही लगजरी कारी था जिन के लिए आप दोस्तों मेहनत कर रहे थे दोस्तों आपको फौन को सी वो opportunity मिल सकती है कि आप उस महेंगे चीज़ को खड़ सकते हैं दोसों नए मकान नए वाहन खड़ने का यश्मे आप शिभी को शभागी पर राप्त होगा यश्मे आप किशी यात्रा पर भी जा शकते हैं कई पर घूमने का भी ट्रीप यश्मे आप शिभी का बन सकता है मन आपका यश्मे बदलेगा और जिवन काल में दोसों आप धार मिक कारेस्तनों पर भी जाएंगे दोसों इश्वर का दर्शन करना आप शिभी यश्मे बहुत ही बागी शाली होगा और आप जिजबी कारे के लिए घरश्वी बाहर जाएंगे दोस्वों वह कारे आप शिबी का शपल हो जाएगा लगने दोस्वों हम आप शिबी को विदा दें कि जब भी आप घरश्वी बाहर जाएं तो दोस्वों अपने परश्व में दोसों अरवा चावल जरूरी रखिएगा जियां दोसों दोसों अगर आप अरवा चावल अपने जेब में रखते हैं तो दोसों इस बात का ध्यान रखिएगा कि धन की द्वी मातल लक्ष में आप शिवी की इशाथ है और धन की जुड़ी शवी शमश्याएं आप शिवी की जुनकाल में आपके शाथ कभी भी घर वापश नहीं आएंगी जियां दोसों इस लिए दोसों आप अपने जुनकाल में ये चावल को जरूरी लेकर जाएगा जियां दोसों शादे साथ दोसों हम आप शिवी को बदा दें कि जब भी आप घरशी बाहर जाएं तो दोसों अपने इस्ट देवता को परिणाम करके जाएं उन्हें कहके जाएं कि दोसों हमें आप पर जा रहें कहीं पर जा रहें आपने कहके जाईएगा उन्हें आमतर दे के जाईएगा शादे साथ दोसों हम आप शिवी को बता दें कि अगले तीन गरों के अंदर गरों की जो इस्तिती परबल है यश्मी भागी का पूरा पूरा आप शिवी को उशाथ मिलने वाले हैं सिर्फ थोड़ा शाथ सत्रू आपको परिशान कर सकता है दोसों उन्षे बचने के लिए हम आपको कुछ महतकुन उपाई बताते हैं शादे साथ दोसों यश्मी माता लक्ष में आपके जुनकाल में हैं भगवान भोलेनात आप शिवी के जुनकाल में हैं और कर्म के दाता भगवान शिवी के ही पक्ष में हैं कि दोसों यश्मे गुरू, शुकर और शनी की जुश्तिती परबल है, उनमें शे करम फल दाता भगवान शुनदेप का गरः शनी है, दोसों शनी आपके शाथ है, तो दोसों समझ लिजे भगवान शुनदेप का किरपा आफ शिविक के जिवन काल में है, दोसों यश्मे अपने जुनकाल में आप हमेशा जो भी कार करते हैं, दोसों आप ओकार एक नमर को होना से दोसों ध्यान रखिएगा, दोसों अगर आप नए कार की शुरुआत कर रहे हैं, या पिर दोसों जो भी कार कर रहे हैं, दोसों कभी भी दो नमर वाला धंदे को आप मत इसी दोस्तों आप शिबी का कर्म खराब होगा और कभी भी आपके राशी में शनी खुश नहीं होंगे और दोस्तों शनी अगर आपके उपर प्रशन नहीं है तो दोस्तों ध्यान रखेगा कि आप शिबी के जुनकाल में शंकट आने वाले हैं और शनी अगर आपके जुनका करना चाहिए दोस्तों आप शीवी को विदार दो सिब्धारने के दनकी दिभी माताल लक्ष्मी आप शीवी के उपर प्रशन हैं ओसनों यह श्मी आपको उपने जुनकाल में शत्रु से बजने के लिए और माता लक्षमी का वाश अपने घर में करने के लिए गौन्शू बायं को करना चाहिए दोस्तों घर के मुक्वेद्वार पर शर्षों के तेल और शिंदूर को मिश्दूर करके दोस्तों टीका लगाने से कोई भी बुरी शक्ति आपके घर में परवेश नहीं कर पाएंगी जियां दोस्तों के दोस्तों शत्रू परवल है तो आपको ये चीज़ जरूरी वो कर सकता है दोस्तों गर आप ये चीज़ करेंगे तो दोस्तों आपके घर में वास्तो दोस्त भी शमाप्त हो जाएगा और माता लक्षमी का भी वहाँ शापशिवी के घर में रहेगा शादेशाद दोसनों शनीदेव की जो भी नजर द्रिष्टी आपके जुनकाल में खराब है दोसनों वो भी अच्छे हो जाएंगे और शनीदेव आपकी रक्षा करेंगे दोसनों इस बात क्या ध्यन रखें बहुत ही महत्पुन उपा है दोसनों जो भी इंशान अपने जुनकाल में ये उपाय को कर लिता है दोसनों उनके जुनकाल में कभी भी धरन शुक्ष्पमदा की कमीन ही होती है शादेशाद हम आप शुबी को बता दें कि दोसनों आप शुबी के जुनकाल में कड़रपति नामका योग भी बनेगा तो भी जातक अपने जुनकाल में इस उपाय को करेगा तो पहुंच रही है तो दोसों आप गज लक्ष्मी योग लेकर आये हैं जी दोसों शमद्र शास्त के अनुशार एशे व्यक्ति शाधारन परिवार में जन्म लेकर बड़े धनवान और दोसों प्रशिद्धी मिलती है तो दोसों एशे में आपको कौनशी उपाय करना चाहिए बस दोसों अपने जनकाल में आपको जब भी आप रविवार के दिन उड़ते हैं तो दोसों शुरुदेब को जरूरी शबसे पहली जल अरपित कीजेगा दोसों ध्यान रखेएगा जब भी आप शुरुदेब को जल अरपित करते हैं तो दोस्तों वो जल आपके पेर पर नहीं आना चाहिए जिया दोस्तों इस बात का बस आप ध्यान रखिएगा चाहिए दोस्तों आप किशी पत्थर पर चड़कर जल को औरपित कर सकते हैं या फिर दोस्तों आप अपने पेरों के नीचे एक गमले रखकर जल को औरपित कर सक लेकिन दोस्तों आपके राशी में शत्रु आपको हमेशा परिशान करना चाहता है तो दोस्तों आपको इन उपायर को करना है इते दोस्तों आपशुपी के विनकाल में भागया उद्य होना निसीद है दोस्तों बहुत ही जल्दी आपशुपी का भागया उद्य हो जाएगा बस दोस्तों आपको इश बात का ध्यान दकना है साथे साथ दोस्तों हम आप शुबा को बिता दें कि रोज शुबा उड़कर आपको अगले दो दिनों में दोस्तों ध्यान रखें कि अगले तीन दिनों के अंदर आपको रोज शुबा उड़कर जब भी आप शोकर उड़ते हैं तो सबसे पहले ध्यान आप भगवान की करें जी है दोस्तों उश्ये बाद मात्र तीन शब्दों को बोलने शे आपके तीन गरह अच्छे हो जाएंगे जी है दोस्तों अपने पिता का नाम चार बार बोलिए अपनी माता का नाम तीन बार बोलिए और अपने गुरू का नाम तीन बार बोलिए इससे दोस्तों शुरी चंदर और गुरू ये तीनों गरह शुब भल देना शुरू कर देगा तो दोस्वों अगले तीन दुनों में आप इस बात का ध्यान लखिएगा साथी साथ दोस्वों हम आप शुव को बता दें कि अगले तीन दुनों के अंदर आपको कौन से चीज का ध्यान लखना है दोस्वों हिंदू धर्म में तीन चीजों का एक शाथ होना अशुव माना जाता है हिंदू धर्म के नुशार थाली में एक शाथ तीन रोटियां नहीं प्रोशनी चाहिए हिंदु धर्म के नुशार जब हम अपने किशी को जोस्तों पुरवच के लिए थाली में रोटी डालते हैं तो उनमें तीन रोटियां रखी जाती हैं इसलिए तीन रोटियां थाली में नहीं रखी जाने चाहिए दोस्तों विज्ञानिक द्रिश्ची शेवी अगर हम इसे देखें तो दो रोटियां और थोड़े शेचावल के शेवी श्वास्त के लिए व्यक्ति के लिए प्रयाप्ते आहार हैं और दोस्तों इस से आपशिवी के जुनकाल में धन की देवी प्रशन होती है और आपके जो भी पितर गुरू है पितर दोश आपशिवी के श्रमाप्त हो जाएंगे और दोस्तों पितरों का शिरबाद आपशिवी को प्राप्त होगा दोसों यश में आप इश बात का धन रखेगा कि अगले तीन दिनों के अंदर जावित्तरी, गाईत्तरी और केशर लाकर उशे कुट कर मिला ले इश की बात उश में उचित मात्रा में गूगल मिला ले अब दोसों इश मिश्रन का धूप प्रति दिन श्राम को दे जोबि किशी ने काले टूटके किये हैं जादू टूने किये हैं अब फिर आपके जीवनकाल में नकारत्मा के शर्तियां छोड़ दिये हैं दोसों उन शबी को आपशिवी को मुक्ती मिल जाएगा और दोसों जूनकाल आपशिवी के लिए बहुत ही अच्छा हो जाएगा जी अदोसों शाधिशाध दोसों हम आप शुव को बढ़ा दें कि अगले तीन दिरों के अंदर माता लक्षमी आप शुव की जुनकाल में आ रही है तो दोसों इशुमें आपको कौन से संकेत मिलने वाले हैं तो दोसों धिहांश चुनेगा दोस्वों अगर आपकी चत पर अगर आपकी आंगन पर कबुतर ने अपने पंक को छोड़ दिये हैं जिया दोस्वों दोस्वों इस बात का ध्यन रखेगा कि दोस्वों आप शुबे के जुनकाल में मातालक्षमी का वाश होने वाले हैं या फिर माता लक्षमी आप शिवी के घराने वाले हैं तो दोस्वों इस बात का आपको ध्यान ध्यान रखना बहुत ही ज़्यादा जोरी है कि दोस्वों ये ध्यान रखना जिवनकाल में बहुत ज़्यादा अवश्यक है कि दोस्तों यहीं शब गलती करते हैं जिनकी कारण मातालक्षमी रुष्च हो जाती है आपके घर आती है लेकि दोस्तों आप इधियान नहीं रखते हैं कि कारण दोस्तों मातालक्षमी रुष्च हो जाती है तो दोस्तों इस बातों का धियान आपको रखना ही बहुत यदा पानी का वज़ता करना है दोस्क इशे आपके करमों के दियाता भगवान शुन्धे भी परिशन होंगे और धन के दिवी मात लक्षमी परिशन होंगे दोस्क इन बातों को डियाण रखेंगे तो दोस्क जोनकाल में आपको हर एक दिन शुब लाब आउशर मिलते जाए दोसों उन बातों का ध्यान रखना आपके लिए बेहर आवश्यक है तो दोसों फिर मिलते हैं नए वीडियो में तब तक के लिए आप शुबी का धन्यवाद आप शुबी का दिन शुब हो मंगल मैं हो